तो ये तो आप लोगों ने बहुत बार सुना होगा कि रिफाइंड ऑयल का यूज़ करना बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता है, लेकिन शायद आप इसके पीछे की सच्चाई नहीं जानते हैं कि ऐसा क्यों कहा जाता है। तो आज की वीडियो इसी बारे में है। तो आइए दोस्तों बिना देरी किए शुरू करते हैं। दोस्तों रिफाइंड ऑयल हमारी सेहत के लिए बहुत ही खतरनाक होता है। रिफाइनिंग के टाइम पे 200 से 500 डिग्री तक बीजों को गर्म किया जाता है और इन बीजों से 100% तेल निकालने के लिए हेक्सेन नामक पेट्रोलियम पदार्थ का प्रयोग किया जाता है। और हेक्सेन तब प्रोड्यूस होता है जब आप क्रूड पेट्रोलियम ऑयल को रिफाइंड करते हो। तो रिफाइंड ऑयल के नाम पर आप एक तरह से पेट्रोलियम ऑयल का पदार्थ जिसे हेक्सेन बोला जाता है उसे इस्तेमाल करते आ रहे हैं। और हेक्सेन एक ऐसा पेट्रोलियम बेस्ड सोलवेंट है जो कि हमारे स्वास्थ्य पे बहुत ही बुरा प्रभाव डालता है। और हेक्सेन जैसे पदार्थ का लॉन्ग टर्म यूज हमें कैंसर जैसे गंभीर रोग भी दे सकता है। इसके अलावा बहुत सारे खतरनाक केमिकल्स जैसे कि कास्टिक सोडा, फॉस्फोरिक acid और ब्लीचिंग क्लेंस जैसे खतरनाक केमिकल्स का प्रयोग किया जाता है ताकि बचे हुए बीजों से भी ज़्यादा मात्रा में तेल निकाला जा सके और इन सब केमिकल्स का पता ना चले, इसीलिए रिफाइंड ऑयल को बिना कलर और स्मेल के बनाया जाता है। बीजों से रिफाइंड ऑयल बनाने के लिए उन्हें हाईली इंटेंसिव केमिकल प्रोसेस से गुजरना पड़ता है और इस पूरे प्रोसेस में बीज के नेचुरल न्यूट्रिएंट्स पूरी तरह से खत्म हो जाते हैं और इस तरह से बीज बहुत ही आसानी से ऑक्सीडाइज होने लगते हैं और इस तरह से इजीली ऑक्सीडाइज होने वाला कोई भी पदार्थ कैंसर कॉजिंग बन जाता है। और जब बीजों को 200 से 500 डिग्री के तापमान पे गर्म किया जाता है तो उसमें से एच एन ई नाम का एक कंपोनेंट निकलता है जो कि हमारे शरीर के लिए बहुत ही हानिकारक होता है। और जितने भी रिफाइंड ऑयल होते हैं वो हाइड्रोजनेटेड होते हैं। यहाँ पे हाइड्रोजनेटेड का मतलब है कि रूम टेम्परेचर पे रहना। तो आप देखेंगे कि जो भी रिफाइंड ऑयल हम यूज़ करते आ रहे हैं वो सर्दियों में भी जमते नहीं हैं, रूम टेम्परेचर पे रहते हैं और उसका कारण है उनका हाइड्रोजनेटेड होना। तो इस तरह से रिफाइंड ऑयल का इस्तेमाल हमारी सेहत के लिए बहुत ही हानिकारक माना गया है। रिफाइंड ऑयल का लंबे समय तक इस्तेमाल करने से heart attack, arteries blockage, brain damage, diabetes, BP, cancer, हड्डियों की कमजोरी, जोड़ों का दर्द, कमर दर्द, किडनी डैमेज, लीवर का खराब होना, कोलेस्ट्रॉल लेवल का बढ़ना, आंखों की रोशनी कम होना, स्किन प्रॉब्लम, ऐसे हजारों रोग हैं जिनका मुख्य कारण रिफाइंड ऑयल होता है। तो अगर आप अपना और अपने परिवार का जीवन बचाना चाहते हैं तो आज ही रिफाइंड ऑयल का इस्तेमाल करना बिल्कुल बंद कर दीजिए। तो इस वीडियो को हो सके तो लाइक भी कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिए ताकि ये इन्फॉर्मेशन आप सभी लोगों तक पहुंचा पाएं। और अगर ये वीडियो पसंद आई है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा ताकि इस तरह की इंपॉर्टेंट और यूजफुल वीडियोस आप लोगों से बिल्कुल भी मिस ना हो पाएं। तो तब तक दोस्तों अपना ध्यान रखिए। Till then you take care, have a good day, bye bye.